अस्सलाम वालेकुम। आज हम करेंगे दसवीं जमात की रुबाई नंबर एक। रुबाई की तारीफ़ क्या है ये मैं आपको पिछले एक वीडियो में बता चुकी हूँ, इसलिए हम उसकी डिटेल में नहीं जाकर डायरेक्ट रुबाई स्टार्ट करेंगे। गफलत में गंवा के सुबह को शाम किया, अफसोस यहाँ आके ना कुछ काम किया, किस तरह खुदा को मुँह दिखाऊँगा शाद, उकबा का ना कुछ हाय सर अंजाम किया। अब हम इस रुबाई के शायर का तारुफ जानते हैं। ये रुबाई किसने लिखी है? ये रुबाई किशन प्रसाद शाद ने लिखी है। शाद जो है आपका तखल्लुस है। महाराजा किशन प्रसाद शाद 28 फरवरी 1864 को हैदराबाद में पैदा हुए। ज़माने के रिवाज के मुताबिक, यानी उस वक्त के रिवाज के मुताबिक, उन्होंने अरबी, फ़ारसी, फ़लसफ़ा व मंतिक की तालीम हासिल की। वो रियासत हैदराबाद में दो मरतबा वज़ीर आज़म के अहदे पर फ़ायज़ हुए। सरकार बरतानिया ने उन्हें सर के ख़िताब से नवाजा था, यानी जिस वक्त वो थे इस दुनिया में उस वक्त जो है हमारे देश पे बरतानवी हुकूमत थी, तो इसलिए सरकार बरतानिया ने उन्हें सर के ख़िताब से नवाजा था। शाद उनका तखल्लुस था। उन्होंने तकरीबन साठ किताबें तसनीफ़ की है। बाग शाद, रुबाइयात शाद और जाम जहाँ नुमा इनकी मशहूर किताबें हैं। 9 मई 1940 को हैदराबाद में इनका इंतकाल हो गया, यानी आज़ादी से पहले ही उनका इंतकाल हो चुका था। अब हम रुबाई की तशरीह करते हैं। अल्लाह ताला ने इंसान की तबीयत और फितरत को कुछ इस ढब पर तकलीफ़ फरमाया है कि जब उसे कोई चीज़ मयस्सर होती है तो वो इसकी कदर कीमत और अहमियत को नहीं समझता है है ना। आसान लफ्ज़ों में समझाऊँ, एक भूखा इंसान जो है वो अच्छी तरह से रोटी के एक टुकड़े की अहमियत को जानता है है ना। पेट भरने के लिए रोटी चाहिए, जिसका पेट भरा होता है ना उसके सामने खाने की कोई कीमत नहीं होती, यानी जिसको जो चीज़ आसानी से मिल जाती है ना उसके पास उसकी कोई कदर कीमत नहीं होती। हाँ, अगर उसे खोने के बाद हमें अफसोस ज़रूर होता है कि अरे हमने इसे खो दिया, लेकिन जब तक वो मयस्सर होती है हमें उसकी कदर कीमत नहीं होती है। तो बस इंसानी फितरत और नफ्सियात यही है, यही चीज़ जो है शायर ने इस रुबाई में हमें बताई है। शायर कहता है कि इंसान अपने अरसे हयात या अपनी अपनी जो ज़िंदगी का वक्त है के कीमती और नादिर लम्हात को गफलत और लापरवाही से गंवा देता है। उसे यही लगता है ना अभी वक्त, अभी और वक्त बाकी है, अभी नहीं तो आगे चल के कुछ कर लूँगा। जब उसे हुकूक अल्लाह और हुकूकुल इबाद के फ़राइज़ अदा करने होते हैं, जब कवा मुज़म्मिल हो जाते हैं और अनासिर में एतदाल बाकी नहीं रहता, तब वो अपने माबूदी हकीकी की तरफ रुजू करता है। आसान लफ्ज़ों में कि जब वो तनो तन्हा होता है, बुढ़ापा आ जाता है, उसमें कमज़ोरी आ जाती है, उस वक्त उसे अल्लाह याद आता है। जब तवानाई होती है, जवानी होती है, तब वो इबादत नहीं करता है, तब वो अपने हुकूक अदा नहीं करता है। लेकिन जैसा जैसा ज़िंदगी गुज़रती जाती है और आखिरी वक्त आ जाता है, तब उसे फ़िक्र होती है कि मैंने आखिरत के लिए क्या जमा किया है, मैंने तो आखिरत का कोई इंतज़ाम ही नहीं किया है और अब मैं अल्लाह के सामने जाऊँगा तो किस तरह जाऊँगा। हालांकि ये बिल्कुल गलत है। हमारी ज़िंदगी का कोई भरोसा है कि हम बुढ़ापे तक जिएंगे, है ना। अल्लाह की अमानत है, अल्लाह की तरफ से हम आए और हमें अल्लाह की तरफ ही जाना है। और हमारे नामाए अमाल जब अल्लाह के सामने पेश होंगे तो उसमें क्या होगा? हमें थोड़ा तो ज़ख़ीरा करना चाहिए ना, ज़्यादा नहीं तो थोड़ा थोड़ा ही, बूंद बूंद करके समंदर बन जाता है। हमारे छोटे छोटे अमाल, छोटे छोटे अज़कार, छोटी छोटी इबादत, छोटे छोटे हुकूक जो हम अदा करते हैं, इंशाअल्लाह हमें उसका ज़ख़ीरा करना चाहिए, वरना बाद में जो है हमारे पास पछतावे के अलावा कुछ नहीं रहेगा। और यही चीज़ जो है शायर ने हमें समझाया है। ये मश्की सवालात है। शायर को जिस जगह काम ना करने का अफसोस है उस जगह का नाम लिखिए। शायर दुनिया में है, है ना, तो दुनिया में मौजूद है तो शायर को दुनिया में काम ना करने का अफसोस है। शायर को जिस काम के ना करने का अफसोस है उसका नाम लिखिए। शायर को उक़बा यानी आखिरत के लिए कोई इकट्ठा, कोई ज़ख़ीरा ना करने का अफसोस है। शायर खुदा को मुंह दिखाने के काबिल नहीं, वजह तहरीर कीजिए। शायर ने आखिरत का कोई इंतज़ाम नहीं कर रखा, यानी खाली हाथ जाएगा, उसके पास कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिससे वो अपने अल्लाह को राज़ी कर सके, ऐसा शायर समझते हैं, इसलिए वो समझते हैं कि वो खुदा को मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। उक़बा के मायने और मफ़हूम लिखिए। उक़बा के मायने हैं आखिरत, इस दुनिया के बाद की दुनिया जहां हम हमेशा रहेंगे। इस दुनिया में इंसान ने जो अच्छे बुरे अमल किए हैं, इंशाअल्लाह आखिरत में हमें उसका बदला मिलेगा। ये अगला सवाल है, किशन प्रसाद शाद की रुबाई का मरकज़ी ख़याल लिखिए। तो वही है सेम चीज़ के पहले वक्त को अपनी लापरवाही और गफलत की बिना पे ज़ाय कर दिया और वक्त गुज़र जाने के बाद अफसोस किया, फिर फ़िक्र आखिरत और खुदा के हुजूर जवाबदाही के एहसास से शर्मिंदा हुए। रुबाई का मरकज़ी ख़याल यही है कि हमने जो अपनी ज़िंदगी जो है उसके जो लम्हात है कीमती वो गफलत में गंवा दिए और शायर ने इस चीज़ को बहुत ही खूबी, सलीस और अच्छे अंदाज़ में पेश किया है। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरे वीडियो पसंद आते हो और समझ में भी आते हो। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमें यूं ही सपोर्ट करते रहिए और हमें कमेंट ज़रूर कीजिए। मुझे आपके कमेंट पढ़ना और उनके जवाब देना बहुत अच्छा लगता है। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।